aaj ki is video mein aapko देखने को मिलेगा lakadbaggha से जुड़े कुछ अमेजिंग फैक्ट्स, कुछ रोचक तथ्य। तो आइए आपको बताते हैं। फैक्ट नंबर वन, lakadbaggha कुत्ते जैसा दिखने के बावजूद भी कुत्ते की प्रजाति से संबंध न रखकर हाइनाइडी समूह के अंतर्गत आने वाला जीव है। फैक्ट नंबर दो, lakadbaggha अपने शिकार को झुंड में रहकर वार करता है। वह अपने शिकार पर सौ प्रतिशत कामयाबी प्राप्त करता है। फैक्ट नंबर तीन, क्या आप जानते हैं lakadbaggha jungle में शेर से बेहद डरता है। यही कारण है कि वह lakadbaggha शेर के बच्चों का अत्यधिक शिकार करते हैं। वह उन्हें बड़ा होने से पहले ही मार देते हैं। फैक्ट नंबर चार, hyena एक ऐसा जीव है जो कई दिनों तक मरा सड़ा गोश्त भी खा लेते हैं। इसी कारण इस जीव को पर्यावरण की सहायता करने वाला जीव भी माना गया है। फैक्ट नंबर पाँच, क्या आप जानते हैं lakadbaggha पृथ्वी पर काफी प्राचीन समय से मौजूद है। आपकी जानकारी के लिए बता दें ये जीव लगभग 24 मिलियन वर्षों से पृथ्वी पर मौजूद है। फैक्ट नंबर छह, वर्तमान में lakadbaggha अपने अस्तित्व के लिए संघर्ष कर रहा है। वह इस समय पृथ्वी पर लगभग दस हजार परिपक्व वयस्क lakadbaggha हैं। फैक्ट नंबर सात, क्या आप जानते हैं विश्व के कई देशों में ऐसी जनजातियां हैं जो hyena से इतना प्यार करती हैं कि वे लोग अपने मृतकों को दफनाने के बजाय उनका शव lakadbaggha के सेवन के लिए छोड़ देते हैं। केनिया और तंजानिया के मसाई जनजाति ऐसा ही करती हैं। फैक्ट नंबर आठ, लकड़बग्घों में चित्तीदार lakadbaggha में कई खूबियां पाई जाती हैं। वह रात के समय में इस जीव की सुनने व देखने की क्षमता काफी अद्भुत होती है। यही कारण है कि ये जीव रात में भी शिकार कर सकता है। फैक्ट नंबर नौ, hyena मांसाहारी जीवों की श्रेणी में आने वाला जीव है। वह इनके भोजन में मुख्यतः लोमड़ी, shiyar, पक्षी, मछली, छिपकली, कुत्ते, बकरी, खरगोश आदि शामिल हैं। फैक्ट नंबर दस, लकड़बग्घों में केवल चित्तीदार और धारीदार lakadbaggha ही एकमात्र ऐसी प्रजाति है जो अपनी भूख मिटाने के लिए इंसानों का भी शिकार कर सकती है। ये lakadbaggha आमतौर पर इंसानी बच्चों का शिकार कर लेते हैं। फैक्ट नंबर ग्यारह, क्या आप जानते हैं भारत देश में भी hyena पाए जाते हैं? भारत के रणथंभौर नेशनल पार्क में कुछ hyena का निवास स्थान है। फैक्ट नंबर बारह, एक स्वस्थ चित्तीदार lakadbaggha की शिकार के पीछे भागने की अद्भुत काबिलियत होती है। ये जीव साठ किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से शिकार के पीछे दौड़ सकता है। फैक्ट नंबर तेरह, lakadbaggha hyena समूह में रहने वाला जीव है। वह इनके समूह में दस से पचास सदस्य तक हो सकते हैं। फैक्ट नंबर चौदह, लकड़बग्घे पृथ्वी पर मुख्य रूप से अफ्रीका और एशिया के जंगलों में पाए जाते हैं। अर्थात पृथ्वी पर इनका मुख्य निवास स्थान अफ्रीका व एशिया है। फैक्ट नंबर पंद्रह, lakadbaggha के समूह को क्लैन कहा जाता है। फैक्ट नंबर सोलह, एक स्वस्थ lakadbaggha hyena आमतौर पर बारह साल की उम्र आसानी से हासिल कर लेता है।
लेकिन क्या आप जानते हैं ये 25 साल तक जीवित रह सकते हैं? फैक्ट नंबर 17, क्या आप जानते हैं सबसे बड़े आकार का लकड़बग्घा चित्तीदार लकड़बग्घा स्पॉटेड hyena है, जिसका वैज्ञानिक नाम क्रोकुटा क्रोकुटा है, जिसके शरीर की लंबाई आमतौर पर 1.2 से 1.8 मीटर, 4 से 5.9 फीट और कंधे की ऊंचाई 77 से 81 सेंटीमीटर, 2.5 से लेकर 2.6 फीट होती है। इनका वजन 40 से 86 किलोग्राम, 88 से 190 पाउंड तक होता है। फैक्ट नंबर 18, hyena में वजन की बात की जाए तो मादा चित्तीदार लकड़बग्घा नर की तुलना में अधिक वजनी होते हैं। मादा चित्तीदार hyena नर की तुलना में अधिक मस्कुलर और आक्रामक भी होती हैं। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि मादाओं के शरीर में नर की तुलना में तीन गुना अधिक टेस्टोस्टेरोन पाया जाता है। फैक्ट नंबर 19, चित्तीदार लकड़बग्घा स्पॉटेड hyena अपना पंचानवे परसेंट आहार जानवरों का शिकार कर प्राप्त करता है। फैक्ट नंबर 20, धारीदार लकड़बग्घा और भूरे hyena मृत भक्षी होते हैं। ये जीव अपने भोजन के लिए मरे हुए जानवरों को भी बेहद चाव से खाते हैं। फैक्ट नंबर 21, आपको जानकर हैरानी होगी hyena का पाचन तंत्र इतना मजबूत होता है कि ये अपने शिकार की हड्डियां तक चबा जाता है। फैक्ट नंबर 22, hyena जंगलों में माद बनाकर रहते हैं। वह मादा hyena अपने बच्चों को जंगली जानवरों से बचाकर माद में रखती हैं। फैक्ट नंबर 23, क्या आप जानते हैं पवित्र किताब बाइबल में भी लकड़बग्घे के नाम का जिक्र मिलता है। फैक्ट नंबर 24, आपको जानकर हैरानी होगी कि लकड़बग्घा के बारे में बहुत सारे मिथक और किंवदंतियां हैं, जैसे कि तंजानिया और भारत की किंवदंतियों में माना जाता था कि hyena पर चुड़ैल सवारी करती है। फैक्ट नंबर 25, क्या आप जानते हैं प्राचीन मिस्र के लोग इस जीव का मांस खाते थे व इस जीव को अपने घरों में पाला करते थे। फैक्ट नंबर 26, वर्तमान में अमेरिका की कुछ जनजातियां इस जीव को अपने घरों में पालतू जीव बनाकर रखती हैं, लेकिन आपकी जानकारी के लिए बता दें ये जीव बेहद खूंखार और जंगली होते हैं। फैक्ट नंबर 27, लकड़बग्घा नदी में भी आसानी से शिकार कर सकता है। वह इन्हें नदी के पानी में मछली का शिकार करने में महारत हासिल है। फैक्ट नंबर 28, आपकी जानकारी के लिए बता दें लकड़बग्घा के शावक 6 माह तक अपने मां के दूध पर ही निर्भर रहते हैं। फैक्ट नंबर 29, लकड़बग्घा के नए जन्मे शावक 2 सप्ताह तक मांद में ही रहते हैं। वह जब तक पूरी तरह से चलने नहीं लग जाते जब तक ये मांद से बाहर नहीं निकलते।